Friends, welcome to my channel Radhe Radhe Crochet. तो आज हम क्रोशिया से कान्हा जी की ये वाली ड्रेस बनाएंगे। देखिए बहुत ही खूबसूरत है, जितनी सिंपल है इतनी दिखने में खूबसूरत भी ज़्यादा है। देखिए बहुत ही खूबसूरत लगता है ड्रेस और इसे कोई भी बड़े आराम से बना सकता है। जिन्होंने अभी अभी क्रोशिया सीखा है वो भी इस ड्रेस को बड़े आराम से बना सकते हैं। और देखिए मैंने इसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें मैंने आठ राउंड बनाए हैं, वो भी बिल्कुल प्लेन है। और इसमें वूल जो मैंने यूज़ की है वो इस तरह की वूल है, देखिए ऐसी आती है। और अगर आपको ऐसी वूल नहीं मिलती है तो आप दोनों कलर इस तरह के सिंपल ले सकते हैं, आप अलग अलग ले सकते हैं। पिंक के साथ आप वाइट प्लेन भी ले सकते हैं और अगर आप पिंक के साथ कोई और कलर रखना चाहते हैं, येलो भी अच्छा लगता है तो कोई भी कलर इसके साथ आप ले सकते हैं, कोई भी दो कलर कॉम्बिनेशन आप ले सकते हैं। मैंने ये वाली वूल ली है, ये भी ओसवाल की ही है, ओसवाल कंपनी की। और अब जो बनाएंगे हम वो ये दो कलर से बनाएंगे। पिंक की जगह हम ये वाला पैरोट डालेंगे और वाइट की जगह ये वाइट ही डालेंगे। तो ये जो हमने चोली बनाई है वो सात और आठ नंबर कान्हा जी की है। और आप किसी भी नंबर में ड्रेस बना सकते हैं, लेकिन क्या फ़र्क इसमें रखना है वो मैं आपको बीच बीच में बताती जाऊंगी कि आप छोटी बनाए तो क्या करें और बड़ी बनाए तो क्या करें। तो चलो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और इसके लिए मैंने क्रोशिया लिया है चौदह नंबर का। और इसकी चोली के एंड में हमारे पास ट्वेंटी एट डबल क्रोशिया है, अट्ठाईस, सात हमारी इस तरफ, सात इस तरफ और चौदह पीछे, तो ये हमारे अट्ठाईस डबल क्रोशिया है। और अब हम यहाँ से हम मैं यहाँ पर चोली के साइड तक आ गई हूँ स्लिप स्टिच से। तो अब हमें यहाँ पर तीन चेन बनानी है। तो जहाँ पर हमने तीन चेन बनाई इसी जगह पर डाल करके हम डबल क्रोशा करेंगे। तो एक ही चेन में हमारे दो डबल क्रोशे हो गए। तो अब नेक्स्ट चेन में भी हम एक ही चेन में दो बार डबल क्रोशा करेंगे। देखिए इसी तरह से हर एक चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशा बना लेंगे। देखिए इस तरह से हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया। तो इस तरह से राउंड आप कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए हमारा पहला राउंड पूरा हो गया है। और अब हम यहाँ पर हमने जो तीन चेन बनाई थी इसकी तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये हमारा हो गया। और इसके बाद हम यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में जा कर के फिर से डबल क्रोशिया करेंगे। और फिर से आगे में आगे की चेन में हम एक ही चेन में दो बार डबल क्रोशा करेंगे। दो बार हमने एक एक बनाया, तीन की चेन हम एक डबल क्रोशा गिनेंगे तो एक और दो, तीसरी चेन में हमने दो बनाए। अब फिर से हम एक डबल क्रोशिया और ये दूसरा, दो बना लिया एक एक, और अब तीसरी चेन में दो बार बनाएंगे। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घेरों में खिंचाव आता है तो आप दूसरी चेन में दो बार बना लीजिए। एक ही डबल क्रोशिया कीजिए और दूसरी चेन में दो बनाइए। एक डबल क्रोशिया एक चेन में और दूसरी चेन में दो बना लीजिए। मैंने यहाँ पर दो एक एक बनाया है और तीसरी चेन में जा करके बढ़ाया है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका घेरा मुड़ता है तो आप तीन बार एक एक बनाइए और चौथी चेन में जा करके दो बनाइए। तो ये सबके वूल का हिसाब है, सबके हाथ का हिसाब है, सबकी जो हाथ के बनाने की सबकी जो रीत होती है वो अलग अलग होती है, सबकी वूल अलग अलग होती है, किसी की पतली होती है, किसी की मोटी होती है। तो इस तरह से आपका घेरा बनता है। लेकिन आप एक ही बात ध्यान में रखिए, देखिए इस तरह से बीच बीच में रख करके देखते जाइए, बीच में झोल तो नहीं आ रहा है, कहीं हमारे घेरे में खिंचाव तो नहीं आ रहा है। इस तरह से आप बीच बीच में ऐसे नीचे रख करके देख लिया कीजिए तो आपको पता चल जाएगा हमें कम करना है या ज़्यादा करना है। इस तरह से देखिए मुड़ता है, बीच बीच में से इस तरह से हो जाता है जब हमारे डबल क्रोशे ज़्यादा हो जाते हैं। कभी कभी मेरे सब्सक्राइबर मुझे कमेंट में कहते हैं कि हमसे आपकी तरह इस तरह से फ्लैट सर्कल गोल क्यों नहीं होता है, लेकिन हम कहे दो छोड़कर तीसरी में बढ़ाओ तो इस तरह से नहीं होता है। आप अपने हिसाब से घेरा नीचे रख करके देखते जाइए। अगर आपका घेरा मुड़ता है तो आपके डबल क्रोशे कम करने चाहिए और अगर आपके घेरे में खिंचाव आता है तो आपको डबल क्रोशे बढ़ाने की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आप घेरा बनाएंगे तो कभी आपका घेरा गलत नहीं बनेगा, हमेशा अच्छे से ही बनेगा। देखिए ये हमने दो एक एक बना लिया और तीसरी में जा कर के दो बनाएंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड कर लीजिए। देखिए हमारा दूसरा राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर भी हमने देखिए इस ड्रेस में दो राउंड हमने इसी तरह से सिंपल बनाए हैं। अब तीसरे राउंड में हम यहाँ तक आएंगे तब हम धागा चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हम पहले स्लिप स्टिच से तीसरी वाली चेन में जा कर के जॉइंट कर देंगे और अब हमें यहाँ पर फिर से तीन चेन लेनी है और फिर से नेक्स्ट वाली में जा कर के डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से नेक्स्ट वाले में जा कर के डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम चार चेन में एक एक बार बना करके पांचवी में जा करके दो बार बनाएंगे। देखिए, और अगर आपको ऐसा लगता है कि डबल क्रोशिया ज़्यादा हो रहे तो आप छठी चेन में जा कर के दो बनाइए, सातवीं में जा कर के दो बनाइए, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और अगर आपका खिंचाव आता है तो आप तीसरी में जा कर के दो बनाइए, चौथी में जा कर के दो बनाइए। यहाँ पर हमने पांचवी में जा कर के दो बनाया है। देखिए चार छोड़कर पांचवी में जा कर के दो बनाएंगे।
देखिए चार चेन में हमने एक एक बार बनाया, पांचवी में जा करके दो बनाया। तो हम इसी तरह से देखिए इस ड्रेस में हमने यहाँ तक आए हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमने ये जो वाइट कलर है वो बनाया है। तो यहाँ तक हम आ जाएंगे। यहाँ पर मैंने डबल क्रोशे कोई गिन कर नहीं लिए है, अपने ही अंदाज से यहाँ पर देखिए इस चोली की बाजू की राइट साइड में यहाँ तक आ गए, तब मैंने कलर चेंज कर लिया है। और अगर आप इससे भी बड़ी ज़्यादा ड्रेस बनना चाहते हैं, ये जो हमने बनाया है इसे भी घेरा आप अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो ये वाइट कलर जो हमने पहले राउंड में डाला है वो आपको इसे भी कम करना है। यहाँ पर दोनों तरफ से चार चार डबल क्रोशे कम कर देने हैं और यहाँ पर थोड़ा सा लेट यहाँ पर वाइट धागा स्टार्ट करना है। यहाँ पर हमने कर दिया है यहीं से, तो आप यहीं से कीजिए। पहला राउंड छोटा रखेंगे तो आगे जा कर के आपका राउंड यहाँ पर बढ़ेगा, वरना ये राउंड है आपका वो यहाँ तक आ जाएगा तो ये हाफ हाफ नहीं बनेगा, यहाँ पर वाइट ज़्यादा हो जाएगा। तो आपको अगर बहुत बड़ी ड्रेस बनानी है तो ये वाइट राउंड पहले छोटा रखना है, वरना ये इतना हमने जब बनाया वो काफ़ी है। तो इस तरह से मैं यहाँ तक आ जाती हूँ। देखिए अब हम यहाँ से वाइट कलर स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर मैंने कोई डबल क्रोशे नहीं गिने हैं, लेकिन आपको बताने के लिए मैं आपको गिन करके दिखा देती हूँ। देखिए तीन छः नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस। हमने थर्टी फोर डबल क्रोशे बना लिए हैं यहाँ पर। और इसके बाद हम वाइट कलर स्टार्ट करेंगे। और आप अपने हिसाब से करेंगे तो भी ये ड्रेस बहुत खूबसूरत बनेगी, इसमें कम या ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा। देखिए अब हम यहाँ पर से कलर चेंज कर देंगे और यहाँ पर हम ये वाला वाइट कलर स्टार्ट कर देंगे। सॉरी, हम कलर स्टार्ट करते वक्त यहाँ पर ये जो हमारा आखिरी वाला डबल क्रोशिया होता है, देखिए इसे हम दो लूप रहने देंगे हमारे क्रोशिया में और फिर बाद में यहाँ पर से हम क्रोशिया सॉरी धागा निकाल देंगे। और अब हमें इसी जगह पर जहाँ पर हमने ग्रीन बनाया है इसी जगह पर एक बार हम डबल क्रोशिया वाइट से बना देंगे। और अब आगे हम फिर से यहाँ पर डबल क्रोशिया बना लेंगे। और इस दोनों धागों को अब हमें साथ में रखना है, ये पेरोट वाला भी हमें साथ ही लेते जाना है। चार हो गया, ये पाँच, तो पांचवी में जाकर के हम दो बार बनाएंगे, फिर से हम चार बार करेंगे।
चार बार किया और पांचवी में जा कर के दो बार बनाएंगे। तो इसी तरह से अब हम इस वाइट कलर से बनाते हुए यहाँ तक आ जाएंगे। देखिए यहाँ तक हम वाइट बनाएंगे। देखिए यहाँ तक हमने वाइट बना लिया और हमने कुछ गिना नहीं है। मैंने कहा इसी तरह से आप अपने हिसाब से इसे लीजिए ड्रेस, ये फिर भी बहुत खूबसूरत बनेगी, इसमें कोई कम या ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन आप आपको हिसाब रखने का पता चला इसलिए मैं गिन करके दिखा देती हूँ। इसमें भी तीन छः नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, हमने बीस डबल क्रोशिया वाइट लिए हैं, ट्वेंटी। तो अब हम यहाँ से ये जो हमने दो लूप रखे हैं वो रहने देंगे और यहाँ से अब हम ग्रीन वाला धागा स्टार्ट कर देंगे और वाइट वाला साथ में लेते जाएंगे। तो अब हम यहाँ से ग्रीन वाला धागा स्टार्ट करेंगे। दो बनाया, तीन और ये चार, पांचवी में जा कर के दो बार बनाएंगे। तो इसी तरह से अब ये राउंड हमारा कंप्लीट होगा। इस वाइट धागे को हम थोड़ी थोड़ी देर बाद थोड़ा सा खींच लेंगे ताकि हमारा नीचे कहीं पर रह ना जाए और साथ में लेते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा खींचते रहेंगे ताकि यह हमारा अच्छे से साथ में चलता जाएगा। तो यहाँ से लेकर के हम राउंड पूरा कर देंगे। तो देखिए अब हमारा राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर हम तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ पर हम फिर से तीन चेन बनाएंगे और इस वाइट धागे को फिर से यहाँ पर साथ में ही लेते जाएंगे हम क्रोशिया करते वक्त। आगे हमने चार छोड़कर पांचवी में बढ़ाया था, तो अब हम छः छोड़कर सातवीं में बढ़ाएंगे। और अगर आपको खिंचाव आता है तो आप पाँच छोड़कर छठी में भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर छः छोड़कर सातवीं में बढ़ाऊंगी। देखिए पाँच बना लिया और ये छः बना लिया और अब सातवीं में जा कर के दो बनाएंगे। अगर आपको खिंचाव आता है तो आप कम चेन में भी बढ़ा सकते हैं और अगर आपको ऐसा लगता है आपकी ड्रेस फिर भी मुड़ती है तो आप आठवीं में नौवीं में जा कर के भी दो बना सकते हैं। आठ नौ तक सिंगल सिंगल बना लीजिए, इसके बाद आप बढ़ा दीजिए। तो अब हमें आगे यहाँ तक जब हम वाइट तक आ जाएंगे, इससे पहले हमारे पांच डबल क्रोशे रहने चाहिए, एक ग्रीन वाले, एक दो तीन चार और पाँच। तो यहाँ तक हम ग्रीन का राउंड बना लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर ये हमारे ग्रीन एक दो तीन और चार रह गए हैं। इसके बाद हमने चार ग्रीन हमने रहने दिए और इसके बाद हमें दो लूप ऐसे क्रोशे में हमारे रहने चाहिए और इसके बाद हम इस तरह से वाइट धागा स्टार्ट कर लेंगे। और इस दो के बाद हमने दो ग्रीन बनाए थे तो एक वाइट वाला होकर के तीन हो गया, ये चार हो गया ये पाँच, छः और सातवीं में जा कर के हम दो बार बनाएंगे। तो इसी तरह से अब ये राउंड आप कंप्लीट कर लीजिए। देखिए वाइट के ऊपर भी हम इसी तरह से वाइट के ऊपर वाइट बनाते जाएंगे और एक ग्रीन वाला धागा हमारा साथ में ही रखेंगे। और थोड़ी थोड़ी देर के बाद सात आठ दस डबल क्रोशे बना करके एक बार इसे खींच करके थोड़ा सा देख लीजिए। धीरे से खींचना है देखिए इस तरह से, ताकि बीच में कहीं ये रह ना जाए। इसी तरह से आप इसके ऊपर बनाते जाइए और चार डबल क्रोशे इससे आगे तक आ जाइए। तो देखिए हमने दूसरे राउंड में भी यहाँ पर चार डबल क्रोशे तक बना लिए और चौथे डबल क्रोशे में हमने दो लूप रहने दिए हैं। और अब फिर से हम यहाँ से ग्रीन धागा स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर दो के बाद हमने छः बना लिए हैं। तो इसी जगह पर जहाँ पर हमने वाइट बनाया था इसी जगह पर हम एक बार ग्रीन बना लेंगे। तो एक वाइट और एक ग्रीन हो गया हमारा। और अब हम यहाँ पर फिर से ग्रीन से ही ये राउंड हम पूरा करेंगे, एंड तक ले जाएंगे। देखिए दो हो गया, ये तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सातवीं में जा कर के हम दो बना देंगे। तो इसी तरह से अब ये हम राउंड करते हुए यहाँ तक चले जाएंगे तो ये राउंड हमारा पूरा हो जाएगा। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर अब हम धागे को स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। और अब हम फिर से यहाँ पर जैसे हमने बनाया था आगे इसी तरह से हम फ्लैट सर्कल बनाते जाएंगे। और आपको जितना भी ठीक लगे इतने डबल क्रोशे में आप दो बार बना लीजिए। हमने पहले सातवीं में बनाया था दो बार, अब हम आठवीं में बनाएंगे। सात बार हम एक एक सिंगल क्रोशा करेंगे। देखिए तीन तीन छः हो गया और सात हमने ऐसे ही डबल क्रोशा किया एक एक चेन में और आठवीं में जा कर के दो बार करेंगे। आपको ठीक लगे इस तरह से आप राउंड बनाइएगा, आपका घेरा जैसे सही बनता है इस तरह से आप बनाइएगा। आप ऐसा नहीं है कि मैंने बोला इतनी ही चेन में आप बढ़ाए। अगर आपका खिंचाव आता है तो आप कम चेन में भी दो बना लीजिए। मैंने आठवीं में बनाया है तो आप छठवीं सातवीं में भी दो बना सकते हैं। तो इसी तरह से मैं यहाँ तक आ जाऊँगी। फिर से देखिए यहाँ पर हमारे चार रह जाएंगे, एक दो तीन और चार हमारी चेन ग्रीन रहनी चाहिए। यहाँ तक हम ग्रीन तक आ जाएंगे। देखिए अब हमारी चार चेन रह गई तो हमने यहाँ पर दो लूप रहने दिए धागे में सॉरी, हमारा धागा यहाँ से छूट गया है, मैं साथ ले लेती हूँ। तो मैंने धागा साथ ले लिया है, पहले मेरा धागा छूट गया था। आपको ये ध्यान रखना है कि हर वक्त ये धागा हमारा साथ में ही रहना चाहिए, छूट नहीं जाना चाहिए बीच में। तो देखिए ये दो मैंने लूप रहने दिए हैं और यहाँ पर चार हमारे ग्रीन वाली रह गए। इसके बाद हम ग्रीन को छोड़ देंगे और वाइट धागा हम शुरू कर देंगे और अब ग्रीन को साथ ही रखेंगे। और देखिए मैंने इस रो में भी आठवीं में नहीं बढ़ाया है, सातवीं में जा कर के बढ़ा दिया है, क्योंकि मैंने इस तरह से रख करके देखा तो मेरे घेरे में खिंचाव आता था। तो मैंने इस इस राउंड में भी सातवीं में दो बनाए हैं छः छोड़कर, और यहाँ पर भी छः छोड़कर सातवीं में दो बनाए हैं इस राउंड में भी। तो आप, आप आपके हिसाब से बना सकते हैं, आपको ऐसा नहीं है कि मैंने बताया इसी तरह से आप कर ले। तो यहाँ पर दो के बाद ये हमारा एक ग्रीन था और एक वाइट दूसरा हो गया, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छः। अब सातवीं में जा कर के हम दो बार बनाएंगे। देखिए सातवीं में जा कर के हमने दो बना लिए। तो अब इसी तरह से वाइट के ऊपर वाइट हम बनाते जाएंगे और जिस तरह से हम बनाते हैं इसी तरह से बना लेंगे, छः छोड़कर सातवीं में दो। और इस तरह से चार हमारे यहाँ तक वाइट बन जाने चाहिए, इस साइड भी चार हमारे। इसके बाद हम धागा चेंज करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ तक चार हमारे ग्रीन के ऊपर आ गए, इस तरह से मैंने बना लिया और दो लूप हमारे वाइट के क्रोशे में है। और अब हम वाइट धागा छोड़ देंगे और ग्रीन को स्टार्ट कर देंगे यहाँ पर से। और दो लेने के बाद हमने चार वाइट बनाए हैं, तो दो बनाएंगे ग्रीन तो छः हो जाएंगे और सातवीं में जा कर के हम दो बना लेंगे। देखिए तो इसी तरह से ये हमारा एक दो तीन चार और पाँच, पांचवा राउंड पूरा हो जाएगा यहाँ तक। तो यहाँ पर हम जिस तरह से बनाते हैं इस तरह से यहाँ पर आ जाएंगे। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया, ये हमारा पांचवा राउंड यहाँ पर पूरा होगा। और यहाँ पर हम तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और नेक्स्ट वाली चेन में जा करके एक बार डबल क्रोशिया करेंगे और इस वाइट धागे को साथ में ले लेंगे। इस वाइट धागे को हम साथ ही रखेंगे और अब हमें यहाँ पर सात बार डबल क्रोशिया करके आठवीं चेन में दो बार बनाना है। तीन और तीन छः हो गए और ये हमारा सात। और अब आठवीं चेन में जा कर के हम दो बनाएंगे और हर वक्त की राउंड की तरह हम देखिए ये हमने आठवीं में दो बनाया और यहाँ पर हमारे जब चार ग्रीन रह जाए तब तक हम यहाँ पर ग्रीन बना लेंगे। तो देखिए हमारे चार रह गए और हर वक्त की तरह हम ग्रीन को छोड़ देंगे और वाइट को स्टार्ट कर लेंगे। और यहाँ पर हमने दो बनाने के बाद तीन और तीन छः बनाए हैं, तो अभी हमारा वाइट होकर के सात हो गया और यहाँ पर हमारा आठवीं में दो बनेगा। तो यहाँ पर ये हमारा वाइट पाँच आएगा, लेकिन इसमें कोई डिफरेंट नहीं है। कभी-कभी ऐसा दो बनाने का आ जाए इसमें, इस चार में तो आपके पांच बन जाएंगे यहाँ पर डबल क्रोशिया, लेकिन ये वाला डिफरेंट यहाँ पर दिखाई नहीं देगा, एक डबल क्रोशिया इधर उधर चलेगा। देखिए ये हमारे पांच बने हैं यहाँ पर। तो इस तरह से अब इस वाइट को यहाँ पर हमारे चार यहाँ तक आ जाए तब तक बना लीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये राउंड पूरा हो गया और हमने दो धागे हर वक्त की तरह रहने दिए और यहाँ पर से हम ये धागा स्टार्ट कर लेंगे। और ये वाइट हमारे साथ आ चुके हैं, तो यहाँ पर हम ग्रीन पहले में ही एक ही चेन में दो बना लेंगे और इस राउंड को भी इस तरह से पूरा करते हुए हम एंड तक चले जाएंगे। देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो ये राउंड हर वक्त इसी तरह से बनेगा। अब देखिए जितने भी राउंड आप बनाना चाहते हैं इतने राउंड आप इसी तरह से हर वक्त यहाँ पर चार डबल क्रोशे हमारे ग्रीन रह जाए इससे पहले आप वाइट स्टार्ट कर दीजिए और यहाँ पर हमारे ग्रीन के ऊपर चार आ जाए तहाँ वहाँ पर जा कर के आप ग्रीन धागा स्टार्ट कर लीजिए। तो इसी तरह की पैटर्न आपकी बनती जाएगी। आप जितना भी बड़ा ड्रेस बनाना चाहते हैं इतना इसी तरह से बनेगा। और मैंने इसीलिए बोला था कि आप बहुत बड़ा ड्रेस बनाना चाहते हैं, इसे भी ज़्यादा घेरा रखना चाहते हैं, इसमें मैंने आठ लाइन बनाई है। देखिए इसमें मैंने आठ लाइन की है डबल क्रोशे की, तो इसे भी ज़्यादा आप बड़ा रखना चाहते हैं तो आप ये वाला हिस्सा जो है वो कम कर लीजिए। पहला पहले जो राउंड हम बनाएंगे वो इसमें ये छोटा रखेंगे। ये डबल क्रोशे है वो गिन लीजिए, इससे आप थोड़ा सा कम रखिए ताकि आपका बढ़ता जाए बढ़ता जाए तो हाफ हाफ आपके आखिरी में सेम आए, इसीलिए इसीलिए ये पहले राउंड में थोड़ा सा कम रखें। और इस इतना सा ही बनाना चाहे तो आप अपने हिसाब से इस तरह से बना सकते हैं। और इस ड्रेस को छोटा और बड़ा आप अपने ही हिसाब से आराम से बनाएंगे तो भी ये अच्छे से ही बनेगा।
और जीरो और एक नंबर में बनाना चाहे तो आप ये एक ही राउंड बनाइए, प्लेन सर्कल है वो एक ही बनाए, और ये कलर जो हमने तीसरे राउंड में स्टार्ट किया वो आप दूसरे में ही स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जीरो और एक नंबर में घेरा बहुत ज़्यादा बड़ा होता नहीं है। आप ज़्यादा से ज़्यादा हम चार या तीन या कोई पाँच राउंड बस इतना ही बनाता है, तो इसे आप दूसरे राउंड से ही स्टार्ट कर दीजिए। बाकी सारी बड़ी बड़ी ड्रेस जो आप बनाए जितने भी नंबर्स की, तो उसको आप तीसरे में ही स्टार्ट कीजिए, लेकिन ये थोड़ा सा छोटा रखिए ताकि आप बहुत बड़ी ड्रेस बनाते हो तो इसमें ये हाफ हाफ अच्छे से आ जाए, वरना ये ही आप बड़ा रखेंगे पहला राउंड ही तो ये आपका वाइट जो है वो ज़्यादातर यहाँ तक या यहाँ तक आ जाएगा। तो इसके लिए ये पहले राउंड में छोटा रखिए। तो ये राउंड मैंने कितने बनाए देखिए, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः हमारे टोटल राउंड बन गए। वाइट ये जो प्लेन हमने ग्रीन पहले बुना है वो मिला करके तो हमने छः राउंड हमारे बन गए हैं। तो अभी मैं और दो राउंड बनाऊंगी तो इसमें भी मेरे आठ राउंड हो जाएंगे। और इसके बाद हम घेरा देखेंगे, अगर सही लगेगा तो रखेंगे, वरना एक राउंड और बढ़ाएंगे और नौ राउंड भी बनाएंगे। तो मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। और हर वक्त की तरह इसको धागा यहाँ से चेंज करना है, वो आप बात ध्यान में रखिए तो आपका घेरा अच्छे से बन जाएगा। तो देखिए हमने आठ राउंड बना लिए हैं और ये हमारे आठ राउंड कंप्लीट पूरे हो गए हैं और ये आठवां राउंड था। तब हमने आप देखिए यहाँ पर जहाँ वाइट आता है वहाँ पर हमने पिंक ये फ्रिल बनाई है और जहाँ पर पिंक आता है तो वहाँ पर वाइट बनाई है। तो यहाँ पर हम वाइट हमारा पूरा हुआ। इसके बाद इस धागे को हमने दो ही डबल क्रोशे हमने इसके ऊपर बनाए हैं ताकि यहाँ से ये लूज ना हो जाए, इसलिए बाकी के हमने डबल क्रोशे के साथ इस वाइट धागे को नहीं लिया है, यहाँ पर रहने देना है। हमारा जब आखिरी राउंड हो, जब आपको ऐसा लगे कि अब हमें घेरा नहीं बढ़ाना है, तब हम इस धागे को यहाँ पर रहने देंगे, साथ नहीं लेंगे। तो यहाँ पर ये हमने एंड कर दिया है, ये हमारा आठवां राउंड हो गया है। और अब हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और एक चेन लेकर के ये धागा यहाँ से हम काट लेंगे और इस धागे की हम पीछे नोट लगा देंगे। तो अब हमें यहाँ से इसकी फ्रिल बनाना स्टार्ट करनी है। देखिए ये जो हमारा पैरोट है इसके ऊपर हम वाइट बनाएंगे और वाइट के ऊपर हम पैरोट बनाएंगे। तो इस धागे की पहले नोट लगा दूँ। तो देखिए अब हम यहाँ पर से स्टार्ट करेंगे। ये जो हमारी ग्रीन पहली है चेन इसमें डालेंगे और यहाँ से ये धागा शुरू कर देंगे। अब हम चार चेन बनाएंगे, एक दो तीन और चार। चार चेन हमने बना ली। अब दूसरी वाली में डाल करके एक हम छोड़ देंगे और दूसरी वाली में डाल करके हम स्लिप स्टिच कर देंगे। देखिए इस तरह से स्लिप स्टिच कर दिया। और जहाँ पर हमने चेन बनाई थी इसी चेन में डाल करके हम तीन बार डबल क्रोशा करेंगे।
दो हो गया और ये तीन। देखिए इस तरह से हो गया। एक ही चेन में हमने तीन बार डबल क्रोशे किए और अब हम दो चेन छोड़ देंगे और तीसरी वाली में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे। देखिए इस तरह से। अब हम फिर से यहाँ पर एक, दो, तीन और चार चेन लेंगे, दूसरी वाली में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे और जहाँ पर हमने स्लिप स्टिच से जॉइंट किया इसी चेन में डाल करके हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन बार। ये तीन बार डबल क्रोशे हो गए हमारे। और अब हम यहाँ पर दो चेन छोड़ देंगे और तीसरी वाली में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे। तो इसी तरह से ये हमारी किनारी बनेगी। तो आप ये पूरी बना लीजिए और यहाँ पर करके मैं आपको धागा चेंज करके दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ तक हम आ गए हैं और ये हमने आखिरी वाला वाइट बना लिया और यहाँ पर दो छोड़ करके हम पहली वाली वाइट हमारी तीसरी होती है तो यहाँ पर डाल करके अब हमें धागा चेंज कर लेना है। तो अब हम यहाँ पर से ग्रीन धागा स्टार्ट कर देंगे। देखिए यहाँ से नीचे से हम ग्रीन को स्टार्ट कर देंगे और अब इस वाइट को खींच लेंगे और यहाँ पर अब हम ग्रीन से बनाएंगे। एक, दो, तीन और चार, चार चेन हमने बना ली। इसके बाद अब हम दूसरी वाली चेन में स्लिप स्टिच कर देंगे और जहाँ पर हमने चेन बनाई है इसी जगह पर डाल करके हम फिर से तीन बार डबल क्रोशा करेंगे। एक हो गया, ये दो और ये तीन। देखिए इस तरह से हो गया। और अब हम दो छोड़ करके तीसरी वाली में एक और दो छोड़ देंगे और तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे। देखिए तो इसी तरह से ये हमारी फ्रिल दो, तीन, चार, फिर से हम तीन बार यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए और अब हमें दो चेन छोड़ देनी है और तीसरी वाली में डाल करके स्लिप स्टिच कर देना है। और अब इस वाइट धागे को हम काट देंगे और इसकी नोट लगा देंगे। तो इसी तरह की फ्रिल अब हम यहाँ तक बना लेंगे। तो देखिए राउंड पूरा हो गया और मैंने आखिरी पत्ती बना ली है यहाँ पर। और अब ये दो चेन हम छोड़ देंगे और ये जो पहली वाली पत्ती हमने बनाई है इसमें डालेंगे और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच कर देंगे। और अब हम इस धागे को ऊपर की तरफ खींच करके यहाँ पर से काट लेंगे।
और अब हम इसी धागे को नीचे ले जा करके एक या एक चेन हम छोड़ देंगे और इसके बाद यहाँ पर से देखिए नीचे निकाल करके यहाँ पर से क्रोशिया डालेंगे और इसको नीचे निकाल देंगे। तो इसके नीचे हम नोट लगा देंगे, देखिए तो ऊपर दिखेगा भी नहीं, और इस तरह से हम कर लेंगे। तो देखिए दोनों ड्रेस हमारी बन करके रेडी हो गई है। और ये मैंने ख़ास दीवाली के तौर त्यौहार पर पहनाने के लिए न्यू ईयर स्पेशल ड्रेस बनाई है ये। तो इस ड्रेस में आप देखिए ये जो प्लेन हमारा आता है, प्लेन जो घेरा है, इसमें इस तरह के जो मोती आते हैं देखिए, वो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कहीं कहीं लगा लीजिए। देखिए इस तरह से कहीं भी आप इस तरह से लगा लीजिए तो भी खूब खूबसूरत लगेगा। और अगर आपके पास कुछ भी वाइट कलर का है, मोती है या तो चिपकाने वाले पल्स है तो भी आप लगा सकते हैं। देखिए मैं आपको अपने हिसाब से डेकोरेट करके दिखाती हूँ। और ये ड्रेस आपको दिवाली पर आपके कान्हा जी पर बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो देखिए हमारे पास छोटे और बड़े दोनों ही चिपकाने वाले पल थे, तो मैंने थोड़े से छोटे लगाए हैं, वो थोड़े से बड़े लगाए हैं। तो दोनों छोटे और बड़े थोड़े थोड़े से लगा दिए हैं यहाँ पर अपने हिसाब से। तो आप मटेरियल्स कहीं पर भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक एक लगा सकते हैं, जहाँ पर हमने ये पत्ती बनानी शुरू की थी वहाँ पर एक ही जगह पर हमने चार डबल क्रोशे बनाए हैं, तो वहीं पर भी आप एक एक ये छोटी वाली लगा सकते हैं। और डोरी भी बना सकते हैं। मैंने अपने चैनल पे कई सारे वीडियो में Laddu Gopal की ड्रेस बनाई, इसमें डोरी बनाना भी बताया है अलग अलग तरीके से। तो इस सारे ड्रेस की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो इसमें जा कर के आप डोरी भी सीख सकते हैं। और इस वाइट कलर के आप डोरी डालेंगे तो ये भी बहुत खूबसूरत लगेगी। तो ये ड्रेस खास मैंने मैंने आपको पहले भी बताया कि मैंने दिवाली के त्यौहार पर ख़ास तौर पर न्यू ईयर स्पेशल ड्रेस बनाई है। तो ये ड्रेस आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और वहाँ पर आप जो मेरी चैनल पर देख करके जो भी ड्रेस बना सकते हैं उसकी फ़ोटोज़ मेरे साथ वहाँ पर आप शेयर कर सकते हैं, या तो आप कुछ भी सीखना चाहते हैं तो इसकी भी फ़ोटो मेरे इंस्टाग्राम पर आप भेज सकते हैं मुझे। तो वहाँ पर जाकर के भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर भी मेरा user name Radhe Radhe Crochet ही है और इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये ड्रेस कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आशा करती हूँ कि आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.